Hello students, how are you? कैसे हैं सब बेटा? आज हम जो सीखने वाले हैं वो है chapter number seven from grammar book. Okay, chapter number seven sarvanaam, page number thirty nine. Okay, everyone open your grammar book and page open your page number thirty. Okay, अब यहाँ पे देखो, इस चित्र को देखिए। अध्यापिका ने श्रुति से पूछा, तुमने पाठ याद कर लिया? रोहन मरीजों को देखता है, वह डॉक्टर है। तो यहाँ पे बेटा जो पिक्चर्स दिए हैं उसमें कुछ कलर यहाँ पे पर्पल कर दिया है, राइट। अब हम एक एग्जाम्पल से शुरू करें। अगर मैं सपोज हम किसी क्लास में एक बच्चे का नाम ले ले, राइट, किसका नाम ले, सपोज श्रुति। ओके, चलो हमारे क्लास में श्रुति है ना, तो आ, श्रुति, मैंने श्रुति से पूछा कि श्रुति तुमने तुम्हारा गृह कार्य किया? श्रुति ने कहा कि मैम आज मेरा गृह कार्य छूट गया। श्रुति यह कह के रोने लगी। श्रुति को रोते हुए देखकर अध्यापिका ने कहा कि श्रुति तुम्हें रोना नहीं है, श्रुति तो बहुत ही हिम्मत वाली लड़की है। तो यहाँ पे क्या होगा बेटा, बार बार मैं क्या यूज़ कर रही हूँ, श्रुति श्रुति ऐसा वर्ड यूज़ कर रही हूँ ना, तो ये तो बहुत लंबा हो रहा है। उसकी जगह पे <clears throat> अगर मैं ऐसा यूज़ करूँ कि श्रुति को, अध्यापिका जी ने श्रुति को पूछा कि क्या तुमने तुम्हारा गृह कार्य कर लिया? उसने कहा कि नहीं मैम, मेरा गृह कार्य रह गया है, राइट। तो यहाँ पे मैंने तुमने, उसने, उसे ऐसे सारे सारे जो वर्ड यूज़ किए वो मैंने संज्ञा की जगह पे यूज़ किए, यानी कि नाम की जगह पे यूज़ किए। तो जो शब्द नाम की जगह पे यूज़ होते हैं उसे हम क्या बोलते हैं, sarvanaam. ओके, sarvanaam को इंग्लिश में हम बोलते हैं प्रोनाउन। जैसे प्रोनाउन में आप हीज, हिम ऐसे वर्ड यूज़ करते हो ना, सेम यहाँ पे हिंदी के अंदर भी तुमने, वह, मैं, आप ऐसे सारे वर्ड यूज़ होते हैं। तो sarvanaam की व्याख्या क्या हो गई बेटा? नाम की जगह पे आने वाले शब्द को हम बोलते हैं sarvanaam। Is it clear बेटा? Now open your page number forty.
Okay, on page number forty हमें यहाँ पे बताया गया है कि सर्वनाम जो है बेटा वो एक वचन और बहुवचन यानी सिंगुलर और प्लूरल फॉर्म में होते हैं, राइट। सिंगुलर में वो अलग होता है और प्लूरल यानी कि बहुवचन में भी वो अलग होता है। ओके, जैसे मैं यहाँ बोलूँ मैं, तो मैं क्या हो गया? एक वचन। वही चीज़ को मुझे बहुवचन में बोलना है तो हम क्या बोलेंगे? हम। जैसे मैं बोलूँ कि मैं आज बाहर जाने वाली हूँ, तो यहाँ पे मैं अकेले की, मेरे खुद की बात कर रही हूँ, तो मैं आया। अब मेरे साथ दो तीन और लोग आ रहे हैं, तो मैं क्या यूज़ करूँगी? हम लोग बाहर जाने वाले हैं, तो मैं की जगह पे वो क्या हो गया? हम। तो जैसे ही मैं बोलूँगी सामने वाले को आइडिया आ जाएगा कि यहाँ पे हम बोला है मतलब एक से ज़्यादा लोगों की बात की है। ओके, वैसे ही आप, आपका क्या हो जाएगा? आप लोग। किसे, किसे का हो जाएगा किन है। तू, तू का हो जाएगा बहुवचन तुम, वह का बहुवचन होगा वे, उसे का उन्हें, तुम का तुम सब और यह का ये। ओके, समझ में आ रहा है बच्चों? तो जब हम कोई भी सर्वनाम यूज़ करते हैं तो एक वचन और बहुवचन में अलग-अलग होते हैं। कुछ सर्वनाम के इस प्रकार हैं जो यहाँ पे बॉक्स में दी है बेटा, मैं, तू, वह, हम, ये पूरा आप रीड करना। ये सारे के सारे जो है वो सर्वनाम है, वो हर एक शब्द नाम की जगह पे हम यूज़ कर सकते हैं। ओके बच्चों, तो यहाँ तक क्लियर। अब इसको हम थोड़ा और डिटेल में पढ़ेंगे बेटा। जो सर्वनाम है बेटा, ऐसे सारे बॉक्स में दिए हैं, लेकिन उसके भी प्रकार है अलग-अलग, उसके अलग-अलग भेद है। सर्वनाम के भेद को हम अलग-अलग छह पार्ट में डिवाइड करते हैं, राइट। पुरुषवाचक, निश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक, प्रश्नवाचक, संबंधवाचक और निजवाचक। बहुत अच्छे से हर एक भेद को देखना बेटा, हाँ, क्योंकि फिर ऐसा ना हो कि सब कंफ्यूज हो जाए और सब मिक्स हो जाए। ओके, सबसे पहले है पुरुषवाचक सर्वनाम। ओके, पुरुषवाचक सर्वनाम मतलब क्या? जिस सर्वनाम शब्द का प्रयोग बोलने वाला अपने लिए, अपने लिए यानी जो खुद बोल रहा है वो खुद के लिए यूज करे, सुनने वाले के लिए यानी श्रोता के लिए और अन्य व्यक्तियों के लिए करता है, उसे हम पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। ओके, जैसे मैं यहाँ बात कर रही हूँ, मैं खुद अपनी बात कर रही हूँ, तो मैं बोलूँगी कि मैं कल आऊँगी, तो यहाँ पे किसकी बात हुई? बोलने वाला खुद अपनी बात कर रहा है। अब जो सुन रहा है, सपोज आप लोग सुन रहे हो, राइट, तो मैं आपके लिए क्या बोलूँगी? आप लोग कब आओगे।
राइट? या फिर वह नहीं आएगा, मैं भी नहीं आप भी नहीं, लेकिन मेरे से दूर थोड़ा कोई है, अगर आजू बाजू में कोई लोग, मैं तो उसकी भी बात कर रही हूँ। मतलब सुनने वाला, बोलने वाला और आसपास के व्यक्ति के लिए जब हम कोई बात करते हैं तो उसके लिए जो सर्वनाम हम यूज़ करते हैं उसको हम बोलेंगे पुरुषवाचक सर्वनाम। Is it clear बेटा? Now open your page number forty one. Okay, now on page number forty one, second है निश्चयवाचक सर्वनाम। जिस सर्वनाम शब्द से किसी निश्चित व्यक्ति या वस्तु के बारे में पता चले, कोई पर्टिकुलर चीज, जैसे आप समझ लो यहाँ पे हम बात करें ध, इंग्लिश में आप ध यूज करते हो ना, कि हम सारे माउंटेन में से कोई एक पर्टिकुलर माउंट की बात करें, जैसे द हिमालय, तो यहाँ पे पता चला कि हम किसकी बात करें, सिर्फ और सिर्फ हिमालय की बात करें, तो हम यहाँ पे क्या यूज करते हैं, द, वो निश्चित है। वैसे ही यहाँ पे भी जो चीज़ निश्चित है कि हम इसी के बारे में बात कर रहे हैं, तो ऐसा सर्वनाम दिखाने के प्रकार को हम बोलेंगे निश्चयवाचक सर्वनाम। जैसे मैं ऐसा बोलूं कि यह घर मेरा है, तो मैं किसकी बात कर रही हूँ, सिर्फ और सिर्फ मेरे घर की बात कर रही हूँ, मतलब वो निश्चित है। तो ऐसे सर्वनाम को हम बोलेंगे निश्चयवाचक सर्वनाम। ओके, अब थर्ड नंबर है उससे बिल्कुल ऑपोजिट, अनिश्चयवाचक सर्वनाम। जिस सर्वनाम शब्द से किसी निश्चित व्यक्ति वस्तु के बारे में पता नहीं चलता उसे हम बोलेंगे अनिश्चयवाचक सर्वनाम। हाँ, जैसे मैं बोलूं कि बाहर कोई आया है, कोई मतलब कोई भी हो सकता है ना, इसमें हम निश्चित बात नहीं कर रहे। अगर मैं बोलूं कि बाहर मेरा मित्र आया है, राइट, तो वो एक निश्चित बात हो गई, सिर्फ और सिर्फ मेरे फ्रेंड की मैं बात कर रही हूँ। लेकिन यहाँ पे मैं ऐसा बोल रही हूँ कि मुझे कोई आवाज़ आई दरवाजे की और मैं बोलूँगी कि बाहर कोई आया है, तो कोई मतलब कोई भी हो सकता है, राइट। तो यहाँ पे उस उसकी कोई निश्चित का नहीं है, यहाँ पे अनिश्चित बात हो रही है, तो ऐसे सर्वनाम को हम बोलेंगे अनिश्चयवाचक सर्वनाम। ओके बच्चों, समझ आ रहा है ना? जैसे आप बोलो चाय में कुछ पड़ा है, कुछ मतलब का, कुछ भी हो सकता है, हमें पता नहीं है, हम उसको बोल रहे कि कुछ तो है, वो चाय पत्ती भी हो सकती है, इलायची भी हो सकती है या कुछ और भी हो सकता है, राइट। तो जो निश्चित नहीं है उसके लिए हम यूज करेंगे अनिश्चयवाचक सर्वनाम।
ओके बेटा, नाउ नेक्स्ट प्रश्नवाचक सर्वनाम। इंग्लिश में बोले तो डब्ल्यू एच, आप सीखे होंगे या शायद आगे सीखोगे। ओके, डब्ल्यू एच यानी who, what, when, where, ऐसे शब्दों से जो आप क्वेश्चन बनाते हो, बस यही चीज़ यहाँ पे भी है, राइट। कोई भी सर्वनाम में आप जब प्रश्न पूछते हो तो उसको हम बोलेंगे जिसमें प्रश्न का बोध होता है, ऐसे सर्वनाम को बोलेंगे प्रश्नवाचक सर्वनाम। जैसे क्या तुम मेरी दोस्त बनोगी? क्या आद्य ने पूरा होमवर्क कर लिया? राइट। क्या जैनिल ने आज खाना खा लिया? ओके, तो यहाँ पे हम क्या यूज कर रहे हैं, क्या हो गया, प्रश्न का भाव उत्पन्न करता है, राइट। तो ऐसे सर्वनाम को हम बोलेंगे प्रश्नवाचक सर्वनाम। ओके, नेक्स्ट है संबंधवाचक सर्वनाम। जो सर्वनाम शब्द के वाक्य में आने वाले दूसरे सर्वनाम शब्दों को जोड़ जुड़े हुए होते हैं, उन्हें हम संबंधवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे जो, सो, मतलब एक सर्वनाम दूसरे सर्वनाम से जुड़ा हुआ होता है, राइट। जैसे एग्जाम्पल देखो, जैसा करोगे वैसा भरोगे, तो जैसा और वैसा दोनों क्या है, सर्वनाम है, लेकिन क्या है, दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। ओके, जो वाक्य में आने वाले दूसरे सर्वनाम शब्दों से जुड़ जाता है, राइट। जैसे जिसकी लाठी उसकी भैंस, तो जिसकी और उसकी, वो दोनों क्या हो गए, एक दूसरे से संबंध है ये सर्वनाम का, राइट। क्योंकि जिसकी के साथ साथ उसकी वो जुड़ गया है, तो जिसकी लाठी उसकी भैंस, दोनों क्या हो गए, संबंधवाचक सर्वनाम। ओके बेटा, नाउ लास्ट वन इज निजवाचक सर्वनाम। निज का अंदर सिंपल सा हिंदी बोलो तो खुद। निज का मतलब क्या था, ये सिनोनम से समानार्थी है, निज यानी खुद। ओके, तो जो सर्वनाम खुद के लिए हम यूज करते हैं, जो सर्व सर्वनाम शब्द अपने लिए प्रयोग किए जाते हैं, उन्हें हम निजवाचक सर्वनाम कहते हैं। ओके, जैसे अपना काम स्वयं करो, तो यहाँ पे किसकी बात हो रही है, खुद की हो रही है, स्वयं की बात हो रही है, तो स्वयं वो भी सर्वनाम कैसा हो गया, निजवाचक। वह खुद चला जाएगा, तो यहाँ पे खुद भी क्या है, सर्वनाम है, बट कैसा सर्वनाम है, स्वयं के लिए यूज हुआ है, इसलिए हम उसको बोलेंगे, या वो पर्टिकुलर व्यक्ति के लिए मैं बोलूँगी वह, सपोज मैं बोल रही हूँ कि देवर्ष खुद चला जाएगा। तो यहाँ पे किसकी बात हो रही है? देवर्ष की हो रही है, लेकिन देवर्ष की खुद के लिए वो बात हो रही है, उसके स्वयं के लिए हो रही है, राइट। तो ऐसे sarvanaam को हम बोलेंगे निजवाचक sarvanaam। Okay बेटा, तो ये अलग अलग छह भेद है sarvanaam के, अच्छे से उसको रीड करना। इसके साथ साथ ही बेटा मैंने दो वीडियो और एक्स्ट्रा आपको भेज रही हूँ, जिससे आपका, अ, ये एकदम sarvanaam clear हो जाए। साथ ही साथ, अ, पेज नंबर 42 पे जो अभ्यास दिया है उसकी पीडीएफ भेजूंगी, वो भी आप लोगों को पूरी करनी है। ओके बेटा, फिर भी कोई डाउट हो you can call me any time. Okay, stay home, stay safe, have a nice day.